हाल ही में खबरों में रहे बुकर पुरस्कार के संदर्भ में गलत कथन का चयन करें। एक, शेहान करुणातिलका अपने उपन्यास the seven moons of Maali Almeida के लिए बुकर पुरस्कार 2021 जीतने वाले पहले श्रीलंकाई हैं। दो, वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में यूके में स्थापित यह पुरस्कार शुरू में केवल राष्ट्रमंडल, आयरिश और दक्षिण के नागरिकों द्वारा लिखे गए उपन्यासों को प्रदान किया जाता था। नीचे दिए गए कूट में से सही विकल्प विकल्पों का चयन कीजिए। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर सी। प्रसंग। हाल ही में श्रीलंकाई लेखक शेहान करुणातिलका ने अपने उपन्यास the seven moons of Maali Almeida के लिए बुकर पुरस्कार 2022 जीता। यह उपन्यास एक कर्कश, मार्मिक रूप से मजाकिया व्यंग्य है, जो गृहयुद्ध से घिरे श्रीलंका की घातक तबाही के संदर्भ में लिखा गया है। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में द इंग्लिश पेशेंट के लिए सम्मानित किए गए माइकल ओंडाचे के बाद करुणातिलका इस साहित्यिक पुरस्कार को जीतने वाले दूसरे श्रीलंकाई व्यक्ति हैं। बुकर पुरस्कार। बुकर पुरस्कार, जिसे पहले बुकर प्राइज फॉर फिक्शन उन्नीस सौ उनहत्तर से 2001 और मैन बुकर पुरस्कार 2002 से 2019 के रूप में जाना जाता था, कथा साहित्य के क्षेत्र में दुनिया का अग्रणी साहित्यिक पुरस्कार है। यह पुरस्कार अंग्रेजी में लिखे गए और यूनाइटेड किंगडम या आयरलैंड में प्रकाशित उपन्यास को दिया जाता है। जब यह पुरस्कार बनाया गया था, तब केवल राष्ट्रमंडल, आयरिश और दक्षिण अफ्रीकी और बाद में जिम्बाब्वे नागरिकों द्वारा लिखे गए उपन्यास पुरस्कार प्राप्त करने के लिए पात्र थे, लेकिन वर्ष 2014 में इसे विश्व भर के किसी भी अंग्रेजी भाषा के उपन्यास तक बढ़ा दिया गया। यह पुरस्कार बुकर पुरस्कार फाउंडेशन द्वारा तय किया जाता है। स्पष्टीकरण। एक अन्य पुरस्कार, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, जिसे पहले मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के रूप में जाना जाता था, यूनाइटेड किंगडम में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक पुरस्कार है।
यह पुरस्कार प्रतिवर्ष अंग्रेजी में अनुवादित और यूनाइटेड किंगडम या आयरलैंड में प्रकाशित एकल पुस्तक को दिया जाता है। महाकाल मंदिर और उज्जैन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ए पुराणों के अनुसार भगवान शिव ने प्रकाश के एक अंतहीन स्तंभ के रूप में विश्व को पारगमित किया, जिसे ज्योतिर्लिंग कहा जाता है। बी आठवीं शताब्दी में रचित मेघदूतम के प्रारंभिक भाग में कालिदास ने महाकाल मंदिर का विवरण दिया है। सी महाकाल दक्षिण की ओर मुख वाला एकमात्र ज्योतिर्लिंग है, जबकि अन्य सभी ज्योतिर्लिंगों का मुख पूर्व की ओर है। डी उज्जैन शहर भी हिंदू शास्त्रों के अध्ययन के प्राथमिक केंद्रों में से एक था, जिसे छठी और सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व में अवंतिका कहा जाता था। उत्तर बी। प्रसंग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के उज्जैन में श्री महाकाल लोक कॉरिडोर के पहले चरण का उद्घाटन किया। पुराणों में कहा गया है कि भगवान शिव ने प्रकाश के एक अंतहीन स्तंभ के रूप में विश्व को पारगमित किया, जिसे ज्योतिर्लिंग कहा जाता है। भारत में बारह ज्योतिर्लिंग स्थल हैं, जिन्हें शिव का एक रूप माना जाता है। महाकाल दक्षिण की ओर मुख वाला एकमात्र ज्योतिर्लिंग है, जबकि अन्य सभी ज्योतिर्लिंगों का मुख पूर्व की ओर है। ऐसा इसलिए है क्योंकि मृत्यु की दिशा दक्षिण मानी जाती है। महाकाल मंदिर का उल्लेख कई प्राचीन भारतीय काव्य ग्रंथों में मिलता है। चौथी शताब्दी में रचित मेघदूतम पूर्व मेघ के प्रारंभिक भाग में कालिदास महाकाल मंदिर का विवरण देते हैं। यह एक पत्थर की नींव के साथ लकड़ी के खंभों पर छत के साथ एक के रूप में वर्णित है। गुप्त काल से पहले मंदिरों पर कोई शिखर नहीं होता था। उज्जैन शहर भी हिंदू धर्म ग्रंथों के अध्ययन के प्राथमिक केंद्रों में से एक था, जिसे छठी और सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व में अवंतिका कहा जाता था। बाद में ब्रह्मगुप्त और भास्कराचार्य जैसे खगोलविदों और गणितज्ञों ने उज्जैन को अपना निवास बनाया। तेरहवीं शताब्दी में उज्जैन पर आक्रमण के दौरान तुर्क शासक शम्स उद-दीन इल्तुतमिश द्वारा मंदिर परिसर को नष्ट कर दिया गया था। वर्तमान पांच मंजिला संरचना का निर्माण मराठा सेनापति रानोजी शिंदे ने 1734 में भूमिजा चालुक्य और मराठा वास्तुकला की शैली में किया था। हाल ही में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की ने निम्नलिखित में से किस कंपनी पर कई बाजारों में अपनी प्रमुख स्थिति का दुरुपयोग करने के लिए जुर्माना लगाया है? A Apple, B Amazon, C Meta, D Google. उत्तर डी। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की ने एंड्रॉयड मोबाइल डिवाइस पारिस्थितिकी तंत्र के कई बाजारों में अपनी प्रमुख स्थिति का दुरुपयोग करने के लिए गूगल पर जुर्माना एक हज़ार तीन सौ सैंतीस दशमलव सात छह करोड़ रुपए लगाया। की ने सीज एंड डाइजेस्ट आदेश जारी करते हुए गूगल को एक समय सीमा के भीतर अपने आचरण में सुधार करने का भी निर्देश दिया। इसमें कहा गया है कि मूल उपकरण निर्माताओं OEM को अनुप्रयोगों के एक समूह को प्री इंस्टॉल करने के लिए बाध्य नहीं किया जाना चाहिए। मामला 2005 में गूगल द्वारा अधिग्रहित एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम OS से संबंधित है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सांविधिक निकाय प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002, जैसा कि प्रतिस्पर्धा संशोधन अधिनियम 2007 द्वारा संशोधित किया गया है, आधुनिक प्रतिस्पर्धा कानूनों के दर्शन का अनुसरण करता है। यह प्रतिस्पर्धा विरोधी समझौतों उद्यमों द्वारा प्रमुख स्थिति के दुरुपयोग को प्रतिबंधित करता है और संयोजनों, अधिग्रहण, नियंत्रण हासिल करना को नियंत्रित करता है, जो भारत के भीतर प्रतिस्पर्धा पर एक महत्वपूर्ण प्रतिकूल प्रभाव का कारण बनता है। अधिनियम के उद्देश्यों को भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के माध्यम से पूर्ण किया जाता है, जिसे केंद्र सरकार द्वारा 14 अक्टूबर 2003 से स्थापित किया गया है। की में एक अध्यक्ष और केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त छह सदस्य होते हैं। प्रतिस्पर्धा पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाली प्रथाओं को समाप्त करना, प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना और बनाए रखना, उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करना और भारत के बाजारों में व्यापार की स्वतंत्रता सुनिश्चित करना आयोग का कर्तव्य है। लोक अदालतों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, किसी भी न्यायालय के समक्ष लंबित किसी भी मामले को लोक अदालत में भेजा जा सकता है। दो, लोक अदालतें गैर सांविधिक निकाय हैं लेकिन इन्हें दीवानी अदालत का डिक्री माना जाता है। तीन, इसका निर्णय अंतिम और सभी पक्षों के लिए बाध्यकारी है और किसी भी न्यायालय के समक्ष कोई अपील दायर नहीं की जा सकती है।
चार। लोक अदालतों के सदस्यों की भूमिका केवल वैधानिक सुलहकर्ता की होती है और उनकी कोई न्यायिक भूमिका नहीं होती है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए एक और दो, बी दो और तीन, सी एक तीन और चार, डी एक दो तीन और चार। उत्तर सी। संदर्भ जेलों में लोक अदालतों ने कैदियों, विशेष रूप से विचाराधीन कैदियों को राहत दी है, जो कानूनी सलाह तक पहुंच के बिना पीड़ित हैं। राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण NALSA अन्य कानूनी सेवा संस्थानों के साथ लोक अदालतों का आयोजन करता है। लोक अदालत वैकल्पिक विवाद निवारण तंत्रों में से एक है। यह एक ऐसा मंच है जहां अदालत में या पूर्व मुकदमेबाजी स्तर पर लंबित विवादों, मामलों को सौहार्दपूर्ण ढंग से निपटाया, समझौता किया जाता है। किसी भी न्यायालय के समक्ष लंबित किसी भी मामले को लोक अदालत में भेजा जा सकता है। कानूनी सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी के तहत लोक अदालतों को वैधानिक दर्जा दिया गया है। लोक अदालतों द्वारा दिए गए निर्णय को एक दीवानी अदालत की डिक्री माना जाता है और यह सभी पक्षों के लिए अंतिम और बाध्यकारी होता है और इस तरह के निर्णय के खिलाफ किसी भी अदालत के समक्ष कोई अपील नहीं होती है। यदि कोई पक्ष लोक अदालत के फैसले से संतुष्ट नहीं है, हालांकि इस तरह के एक निर्णय के खिलाफ अपील के लिए कोई प्रावधान नहीं है, वे आवश्यक प्रक्रिया का पालन करके अपील के अपने अधिकार का प्रयोग करते हुए मामला दर्ज करके उचित क्षेत्राधिकार की अदालत में जाकर मुकदमा शुरू करने के लिए स्वतंत्र हैं। जब लोक अदालत में मामला दायर किया जाता है तो कोई अदालत शुल्क देय नहीं होता है। यदि अदालत में लंबित मामला लोक अदालत को भेजा जाता है और बाद में निपटारा किया जाता है तो मूल रूप से अदालत में शिकायतों, याचिका पर भुगतान किया गया अदालत शुल्क भी पक्षकारों को वापस कर दिया जाता है। लोक अदालतों में मामलों का निर्णय करने वाले व्यक्तियों को लोक अदालत का सदस्य कहा जाता है। उनकी भूमिका केवल वैधानिक सुलहकर्ता की होती है और कोई न्यायिक भूमिका नहीं होती है। हाल ही में ग्रोनिनजैन गैस फील्ड अपने भूकंपीय गतिविधि ऑपरेशन के कारण चर्चा में रहा। कहाँ स्थित है? A Netherland, B United Kingdom, C France, D Germany.
उत्तर ए। प्रसंग। नीदरलैंड सरकार भूकंप से त्रस्त चर्चा में रहा क्षेत्र में एक बड़े गैस फील्ड को बंद करने की मांग के संबंध में दुविधा में फंस गई है। सर्दियां आने के साथ ही यूरोप को ऊर्जा की समस्या का सामना करना पड़ रहा है। नॉर्ड स्ट्रीम एक, जो रूस को जर्मनी से जोड़ने वाली एक ऊर्जा पाइपलाइन है, में विस्फोटों के कारण हुए लीकेज ने आपूर्ति रोक दिया है। हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग या फ्रैकिंग द्वारा तेल या प्राकृतिक गैस निष्कर्षण के लिए गहरे भूमिगत चट्टानों को तोड़ने के लिए चट्टानों के दरार में तरल पदार्थ को तीव्रता से छोड़ा जाता है। हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग प्रेरित भूकंपीयता भूकंप का कारण बन सकता है। यह आमतौर पर उस जगह के पास होता है जहां जमीन से 2000 से 3000 मीटर नीचे चट्टान को फ्रैक्चर किया जा रहा है। इस प्रकार तेल और गैस की खोज भूकंप का कारण बन सकती है। यूरोप में ऊर्जा संकट, प्राकृतिक गैस और बिजली की बढ़ती लागत के परिणामस्वरूप इस्पात निर्माण और कार निर्माण से लेकर वस्त्र और कपड़ों तक सभी उद्योगों के लिए परिचालन लागत में उछाल आया है। बढ़ती ऊर्जा लागत के बीच यूरोपीय उद्योग प्रतिस्पर्धी बने रहने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। भारत की घरेलू गैस की कीमत चार वैश्विक सूचकांकों के औसत से निर्धारित होती है, जैसे यूएसए का हेनरी हब, यूके का नेशनल बैलेंसिंग पॉइंट, कनाडा का अल्बर्टा और रसियन गैस।